हैलो, वेरी गुद मॉनिंग केट्स, हाउ आ यू, कैसे हैं सब, अभी तो रक्षा बंदन का सेरिब्रेशन सबने बहुत अच्छे से कुलें, है ना, सारी जो गल्स हैं, अपने अपने भाईयों को सबने राखी बांदी होगी हो, वो बहुत सारे डेख सारे गिफ्ट भी मिले है ना, वो सुन्दर सुन्दर ममा ने गिफ्ट लाके दिये हो इंगे, है ना, और धेर सारी लुख्याईया पी इखाई हैं, सारे गल्स हैं, और बॉइज में भी, है ना, ये कितना अच्छा लगता है जब हम सेरिब्रेट करते हैं रक्षा बंदन, सारी लड़कियों को गि अभी मैंने ट्लास में सारी गल्स के हैं ऐसे कर वायती हैं, और बोला था कि सब अपनी महदी दिखाई है, और रक्षा बंदन की बहुत अच्छी किये सारे बख्चों में, बहाई बहुत अच्छी रक्षा में बनाएं सारे बख्चों में, और पढ़ाई की या ने की, थी कम्प्लीट कर लिया है आप इसके बाद हम शुरू करेंगे नया पेंजन डब क ख ग घ घ रड़ा च ज ज ज ज ज या त ठ डब डब डमरू है न वो वाला डब तो हम आज आपको आपकी हिंदी की जो भुख है हरवाल की तरह आपको यह भुख है इसमें हम मैं भी बोलें की के पहले हम सबसे पहले क्या करते हैं आइडेंटिफिकेशन चित्रों की पहचान जो वेंजन रही है उसके चित्रों की हम पहले क्या करते हैं पहचान करते हैं उकिसेक्सार्ट करें करते हैंAh आज का वंजन हमारा dub क्या हे यह हमारा ग्रेंजन dub अगनस्ट कर दंडलू क्या हैसे गा्किया ऑल्ड केंगर क्या होता है पोस्ट में ऑजि कल तो यूपेख बंग कम आते हैं यूपों पहलते हैं मैं अड्राउन कसल्री है कम पएंटे हैं लेकिन पहले कि जो डांकिया होते थे वो ऐसी यूनिफॉर्म पैंते थे इनकी बिए ड्रेस होते थी जैसे स्कूल में मैं आप लोग की यूनिफोर्म है उसी इनकी भी होती थी तो हमारे ग़पर जो किसी का कुछ पोश्ट होکर आता है और हमारे आपर जो डाकिया देने आता है कोई अंकल देने आते हैं तो ममा से पूछना आपकी बार कि ममा यह होते हैं डाकिया ठीक है? तो डासे डब्लू डासे डाकिया डासे डंडा डंडा मैं बोलती है डंडे से पटाई लगाओंगी बोलती है मैं, डासे, डबल रोटी, डबल रोटी क्या होती है, ब्रैड, आजकल कोई भी बच्चा डबल रोटी नहीं बोलता, सारे जो भी बच्चे हैं, या जो भी बड़े हैं, सब यूद, क्या बोलते हैं, ब्रैड, लेकिन ब्रैड को हम इंदी में क्या बोलते हैं, डबल कौन सब एंजन है? दा डा से डम्रू डा से डांकिया डा से डंडा डा से डवल रूटी डा से डलिया तो हमारे पास 1,2,3,4,5 कितने चितर हो गए? 5 डा डम्रू पे खितने चितर हो गए? हम डम्रू भी एजी ली बना सकते हैं डड़ा बीजी की बना सकते हैं डबा बूटी, इस्करशेट की होती है और ड़िया और ये जो अंकर है हम इनका बेज़ बनाके बता सकते हैं कि ये ड़ा को डाप गया है ना? डा से डाप गया तो चलिए हम ड़ू का चित्र बनाएंगे डड़ा बनाएंगे, डलिया बनाएंगे और डबा रूटी बनाएंगे है ना? तो सबसे पहले हमको क्या पहचान कर गी है ये क्यों सब एंजल है? ड़ क्यों सब एंजल है? ड़ ड़ से ड़ू ड़ से डागिया ड़ से ड़ंडा डासे डवा नूटी, डासे ड़िया ओके, तो आज आपका क्या बर्ख है पहले तो सबसे पहले आपको अपनी मम्मी, पापा या घर में आपसे जो भी मढ़े उनको कर से लेके ठाता के बेंचन मोखित सुनाने है मतलब पापा से बोला, पापा, या मम्मी में ये सुना रही हूं, आप सुन लीजी फिराब बोलना, उसके बाद आप डरड़ जाएं जैसे करसे कम्पूतर, करपोश, करसे गंग्ला, करफे हरी, आणाब खाली यहां तक आपको मौखी सुनाना है ठीक है? किसको सुनाना है? घर में भेया, दीदी, जो भी आपसे बड़े हैं, उनको आपको यह सुनाना है इसके बाद कल की ग्रास में हम क्या शुरूर करेंगे? इनके हम कुछ चित्र बनाएंगे और चित्र से इनको मिलाएंगे कि हमने यहीं ड़्मू बना दिया, डलिया बना दिया तो इन चित्रों का एक ही वेंजन है क्या है? ड़्म है ना? तो आज आपको सिर्फ पेज नमबर 50 है यह उस पर आपका ड़्मू दिया हुआ है आपको अच्छे से पहचान करेंगे ओके? ओके? बाइ